तो गाइस जैसा कि आपको पता ही है कि कल बांग्लादेश और इंडिया का सेकंड ओडीआई मैच होने वाला है और अगर आप dream 11 के ऊपर टीम बना रहे हो तो आपको बड़े खिलाड़ी को आपकी टीम में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, आज इस वीडियो के अंदर आपको पता चल ही जाएगा। क्योंकि आपको ये तो पता ही है कि जब भी कोई एक करोड़ रुपए विन करता है तो उसकी जो टीम है उसके अंदर ज़्यादातर क्या है, लो परसेंटेज खिलाड़ी होते हैं। और आपको अगर यकीन ना हो तो आप कोई भी विनर वाली टीम को उठा के ज़रूर देख लेना, आपको उसके अंदर लो परसेंटेज खिलाड़ी ही यहाँ पे परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे और लो परसेंटेज खिलाड़ी की वजह से ही वो बंदा इतने ज़्यादा विन करता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये डाउट क्लियर करने वाला हूं, आपकी टीम के अंदर हाई परसेंटेज खिलाड़ी या फिर बड़े खिलाड़ी लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, आपको पूरा पूरा पता चल जाएगा। तो गाइस वीडियो अगर ये अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर दीजिए क्योंकि उसके अंदर आपको काफ़ी सारे अपडेट मिलते रहेंगे। तो जाओ जल्दी ज्वाइन करो। तो गाइस चलते हैं, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूं कि बड़े खिलाड़ी कौन-कौन से हैं इस मैच के अंदर। तो बड़े खिलाड़ी के अंदर देखा जाए तो सबसे पहले तो यहाँ पे विराट कोहली दिख जाते हैं, रोहित शर्मा दिख जाते हैं, शिखर धवन दिख जाते हैं, लिटिन दास दिख जाते हैं। तो ये जो है ये बड़े खिलाड़ी है। कहने का मतलब इनका जो परफॉर्मेंस है, जब ये परफॉर्मेंस करना स्टार्ट कर लेते हैं तो ये शतक से शतक लगा सकते हैं और पचास रन की पारी तो आराम से चुटकियों में खेल लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके के ये खिलाड़ी है, यानी कि ये बड़े खिलाड़ी है। और जैसे ही आप ऑलराउंडर के अंदर आओगे तो यहाँ पे ऑलराउंडर में से भी हमको यहाँ पे बड़े खिलाड़ी देखने को मिल जाते हैं, जिनमें से सबसे पहले यहाँ पे हसन देखने को मिलता है। हसन यहाँ पे सबसे बड़े खिलाड़ी है और यहाँ पे सुंदर भी यहाँ पे बड़े खिलाड़ी है। तो यहाँ पे जो है ये बड़े खिलाड़ी है। और यहाँ पे बॉलिंग वाले सेक्शन से बड़े खिलाड़ी अगर देखा जाए तो यहाँ पे सिराज है और यहाँ पे एस ठाकुर है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से बड़े खिलाड़ी है। अगर आप इस टीम के अंदर इन खिलाड़ी को लेते हो तो आपके लिए सही रहेगा या नहीं रहेगा वो आपको इस वीडियो के अंदर पता चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे बात करते हैं विकेट कीपर की तरफ से। यहाँ पे हमको यहाँ पे कौन से खिलाड़ी देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज भी इसका तगड़ा है, तो यानी कि लोग विकेट कीपर से ज़्यादातर क्या सिलेक्ट कर रहे हैं, इनको सिलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब आप चाहो जिसको सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं जो बताने वाला हूं उस चीज को भी आप नोट डाउन जरूर कर लेना। तो सबसे पहले तो आपका मैं एक डाउट क्लियर कर देता हूं कि ज्यादातर जो लोग हैं वो इनको क्यों सिलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि इनका जो परफॉर्मेंस है वो पिछले मैच के अंदर काफी तगड़ा था, तो लोगों ने क्या सोचा कि इस बार का भी तगड़ा होगा तो भाई इनको ज्यादा सिलेक्ट करके चल रहे हैं। और यहाँ पे ये देख सकते हो बैटिंग करने वाले में से भी आपको यहाँ पे काफी तगड़े तगड़े सिलेक्शन पॉइंट यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं और काफी बड़े बड़े खिलाड़ी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो आपको आपकी टीम के अंदर किस तरीके से खिलाड़ी को रखना है तो चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ। यहाँ पे विकेट कीपर के ऊपर आओगे, विकेट कीपर के ऊपर यहाँ पे दो खिलाड़ी यहाँ पे देखने को मिलते हैं ओनली फॉर। तो सबसे पहले तो आप ये देख सकते हो इनके सिलेक्शन परसेंट कम है, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि ये खिलाड़ी अच्छे नहीं है। नहीं गाइस, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पिछली बार इन्होंने परफॉर्म अच्छा किया है। ये जो खिलाड़ी है जिनका नाम के एल राहुल है, इन्होंने परफॉर्म अच्छा किया, इसलिए लोगों ने क्या किया है कि इनको ज़्यादा लिया है यहाँ पे। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि ज़्यादातर लोग इनको ले रहे हैं तो क्या है कि ये अच्छे खिलाड़ी खेलने वाले हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको ये एक डाउट है, आपका डाउट मैं क्लियर करने वाला हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये अच्छा खेल भी सकते हैं, नहीं भी खेल सकते हैं, ये कोई भी गारंटी नहीं है। तो आपको एक रिस्क लेके चलना है। ज़्यादातर लोग ये सिलेक्ट कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, ये सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ज़्यादातर लोग ये सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं तो आपको ऊपर वाले खिलाड़ी को ही सिलेक्ट कर लेना है। क्या पता ये आने वाले मैच के अंदर अच्छा परफॉर्म कर जाए, आपकी जो टीम है वो नंबर वन के ऊपर भी रैंक हो जाए, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। अब आपको क्या करना है, ये नहीं देखना है कि लोगों ने कितना परसेंट यहाँ पे सिलेक्ट कर रखा है, आपको ऐसा नहीं देखना, बल्कि आपको ऐसा देखना है कि लो परसेंटेज कंपटीशन कम किधर है। अब यहाँ पे काफी सारे लोग, यहाँ पे करोड़ों लोग टीमें बनाते हैं, तो करोड़ों में से आपको एक ऐसा निकलना है जो कि विन कर सके वन करोड़। आपको यहाँ पर लो परसेंटेज खिलाड़ी से सिलेक्शन स्टार्ट करना है, ठीक है, आपका खुद का। तो यहाँ पे ये देख सकते हो रहमीन देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी टीम के अंदर रहमीन को ले लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको बैटिंग करने वाले सेक्शन से आना है और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे यहाँ पे बड़े बड़े खिलाड़ी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब काफ़ी सारे लोग तो यहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज देख के ही इनको ज्वाइन कर लेते हैं अपनी टीम के अंदर, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। जो खिलाड़ी का सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है तो वो अच्छा ही खेलेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको एक कॉम्बिनेशन बना के चलना है। कॉम्बिनेशन किस तरीके से, देखो एक करोड़ जीतने वाली जो टीम है अगर आप उनको देखोगे तो वो खिलाड़ी अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के लेते हैं। कहने का मतलब यह है कि लो और हाई का एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं जिससे कि उनकी जो टीम है ये एक यूनिक टीम निकल जाती है और वो विन कर जाती है। तो आपको भी अगर ऐसी यूनिक टीम बनानी है तो जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ आप इस तरीके से खिलाड़ी को ले सकते हो और ज़्यादा बड़े खिलाड़ी को भी आपकी टीम के अंदर नहीं लेना है, ठीक है। क्योंकि हमेशा क्या है, अब बड़े खिलाड़ी को काफ़ी सारे लोग लेते हैं लेकिन ये परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, तो उनकी जो टीम है वो ऐसे ही व्यर्थ चली जाती है। तो आपको क्या करना है, लो परसेंटेज खिलाड़ी और हाई परसेंटेज खिलाड़ी का एक कॉम्बिनेशन बनाना है जिससे कि आपको क्या है कि ग्रैंड लीग की टीम एक परफेक्ट बन जाए। क्या पता जो हाई परसेंटेज खिलाड़ी है वो परफॉर्म न कर पाए, वो लो परसेंटेज खिलाड़ी परफॉर्म कर जाए, और हाई परसेंटेज खिलाड़ी अगर आपकी टीम के अंदर रख के चलोगे फिर भी भाई बहुत सारे लोगों ने वहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है, तो आपका कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आप क्या करना है, यहाँ पे लो परसेंटेज खिलाड़ी और हाई परसेंटेज खिलाड़ी का एक बेहतरीन कॉम्बो बना के चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो हाई परसेंटेज और लो परसेंटेज का कॉम्बो किस तरीके से बनाते हैं, तो यहाँ पे हमने एक तो ले लिया यहाँ पे विराट कोहली, अब दूसरा यहाँ पे हमने लिया है लिटिन दास को, ठीक है। यहाँ पे हमने यहाँ पे दो खिलाड़ी को यहाँ पे ड्रॉप आउट किया है जिसका नाम शिखर धवन और रोहित शर्मा है, ठीक है। दो खिलाड़ी को यहाँ पे ड्रॉप आउट किया है। अब नीचे आते हैं और नीचे से भी आप खिलाड़ी को सिलेक्ट कर सकते हो, जिनमें से यहाँ पे ये देख सकते हो श्रेयस अय्यर को आप ले सकते हो। अब नीचे से आप इस खिलाड़ी को भी ले सकते हो जिसका नाम है हैक्यूज। तो गाइस तीन खिलाड़ी तो आपने कुछ इस तरीके से बना लिया है और यहाँ पे क्या करना है, अब आपको यहाँ पे आना है ऑलराउंडर वाले सेक्शन से।
ऑलराउंडर वाले सेक्शन से सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख जाते हैं, यहाँ पे हसन देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे सुंदर देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे हसन मिर्जा देखने को मिल जाते हैं। तो टीम के अंदर किस तरीके से आपको कॉम्बिनेशन बिठाना है, तो यहाँ पे गाइस ज़्यादातर लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे बैटिंग करने वाले सेक्शन से ज़्यादा लोग बैटिंग करने वाले खिलाड़ी ज़्यादा लेंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑलराउंडर में जाना है और ऑलराउंडर से भी आपको मिनिमम तीन खिलाड़ी को सिलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने तीन खिलाड़ी को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है यहाँ पे ऑलराउंडर वाले सेक्शन से। तो आप भी कुछ इस तरीके से आपकी एक परफेक्ट टीम बना सकते हो। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे खिलाड़ी सिलेक्ट करना है। फिर आपको क्या करना है, अब आना है बॉलिंग वाले सेक्शन से। तो यहाँ पे बॉलिंग वाले सेक्शन से आओगे तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारे सिलेक्शन हाई परसेंटेज खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे आपको चार जो है वो बॉलिंग करने वाले सेक्शन से ले सकते हो, ठीक है। तो बॉलिंग करने वाले सेक्शन से आपको वही मैंने आपको बताया था कि हाई परसेंटेज और लो परसेंटेज का एक कॉम्बो बना के चलना है, ठीक है। तो कॉम्बो किस तरीके से, जैसे कि हाई परसेंटेज को हमने ले लिया है, अब जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे चहर को ले लिया है, अब नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे लो परसेंटेज खिलाड़ी देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले यहाँ पे एस ठाकुर देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको के सेन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपका एक कॉम्बो बन जाता है जिसके अंदर हाई और लो का कॉम्बो होता है और कुछ इस तरीके से आपकी जो टीम है एक परफेक्ट टीम बन जाती है। और सीवीसी का दावेदार आप किस तरीके से रख सकते हो, सबसे पहले तो आपको परसेंटेज लेवल देख लेना है कि लोगों ने कितना यहाँ पे सिलेक्ट किया है सीवीसी के लिए। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको लो परसेंटेज खिलाड़ी से और हाई परसेंटेज खिलाड़ी से सीवीसी रखना है। जैसे कि आप मान लीजिए जैसे कि ये इनका परसेंटेज लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो आपको क्या करना है, आपको सी तो बनाना है इनको और वीसी बनाना आपको लो परसेंटेज खिलाड़ी से, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सीवीसी का भी परसेंटेज यहाँ पे हमको दिखाई देता है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से सीवीसी को एक बढ़िया कॉम्बो बना के यहाँ पे चल सकते हो, ठीक है। और आप चाहो तो यहाँ पे वीसी इनको बना सकते हो और सी यहाँ पे एक लो परसेंटेज खिलाड़ी को भी यहाँ पे बना सकते हो। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपका एक परफेक्ट कॉम्बो बन जाता है और आपकी टीम कुछ इस तरीके से एक ग्रैंड लीग की टीम यहाँ पे बन जाती है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये देखना है, परसेंटेज देखना है, उसके बाद आपको सीवीसी का दावेदार बनाना है। अब ये चीज़ आप खुद भी समझ चुके हो कि सीवीसी किस तरीके से बनाना है, तो मैंने आपको पूरा पूरा बता दिया है, खिलाड़ी के बारे में बता दिया है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपकी टीम को बना लेना है। तो गाइस मैंने कुछ इस तरीके से टीम को रेडी किया है। आप चाहो तो आपकी टीम के अंदर चेंजिंग कर सकते हो, आप चाहो तो सीवीसी इनको बना सकते हो, इनको बना सकते हो, इनको बना सकते हो, इनको बना सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड है और आपकी रिस्क के ऊपर डिपेंड है। मैंने केवल आपको ये समझा दिया है कि गाइस आपको किस तरीके से टीम बनानी है, तो पूरा पूरा मैंने कंप्लीट बता दिया है। तो गाइस कैसी लगी ये वीडियो मुझे comment करके जरूर बताइए। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो जाइए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। तो इस वाली वीडियो में बस इतना ही और मिलते कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और हाँ, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना।